नमस्कार साथियों दॉक्टर उमन्ध थरना होमियोपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे डर के विशे में डर ऐसी चीज है जो जीवन में किसी ना किसी पड़ाओं पे हम सब को सताती है किसी ना किसी बात से हम सब को डर लगता है कोई ना कोई बात सोच के हमें मन में गबढ़ाट पैदा होती है हम कोशिच करेंगे इस वीडियो के मार्थेम से साथियों आपके इस डर को खत्म करने की वीडियो थुड़ा लंबा है ज्यादा दमाई है क्योंकि ज्यादा सिंक्टम है दर आदमी को एक चीटी से भी लग सकता है और एक वेक्ति को एक हाती से भी हैं डर आपको सड़क के बाहर जाने पे भी लग सकता है और डर आपको अमरीका जाने पे भी लग सकता है डर आपको एक साइकल चलाने में भी लग सकता है और डर आपको हवाई जहाज में भी लग सकता है डर आपको अपने परिवार के खोने के किसी के विशह में लग सकता है डर आपको एक्जाम जाने के देने के विशह में लग सकता है डर आपको किसी से मिलने के विशह में लग सकता है और बिना किसी बात के भी आपको डर रात में लग सकता है चाहे सपनों से, चाहे मौस से, चाहे जिस चीज से तो हम आपको इस वीडियो में बताएंगी जो थोड़ा सा लंबा है डर को दूर करने की होमियोपेथिक दमाएं अपने मन से डर को भगाने की होमियोपेथिक दमाएं आप इस वीडियो में तलासिएगा अपने कारण को आपको किस कारण से डर लगता है कोशिश करूँगा उस कारण का जवाब इस वीडियो के मादियम से आपको दे सको पताऊंगा साथियों आपको करीब 15 कारगर होमियोपर्थिक दमाएं जो विबेने सिंटमों पे आपके डर को दूर करेंगी रिक्वेस्ट साथियों यही है कि यहां दमाएं आपकी जानकारी के लिए हैं अगर इलाज करिएगा तो किसी डॉक्टर से प्रिस्क्राइब कराके ही दवा लीजिएगा चलते हैं साथियों बताते हैं आपके जीवन को और खुशाल बनाने का बे जिजक बनाने का दर को दूर करने की 15 कारगर होमियोपर्थिक दवाएं साथियों नमबर एक दवा जो होमियोपर्थि में डर को दूर करने की है वहाँ है एकोनाइटम ने प्लस Echo night बहुत अच्छी दवा है डर को दूर करने की और Arsni का album बहुत अच्छी दवा है मन में anxiety या उल्जन को दूर करने की तो यहाँ पर बात हो रही है डर की तो दवा है Echo night Echo night आप हर उस सिती में ले सकते हो जब आपको मौस से डर लगता हो जब आपको अंधेरे से डर लगता हो जब आपको road cross करने में डर लगता हो जब आपको किसी से मिलने में डर लगता हो और आपको किसी भी बात से डर लगता हो तो Echo night बहुत अच्छी दवा है यहाँ दवा जेनरल सिंटम के तौर पे आपके हर प्रकार के डर को दूर करने में समरता है तो यदि आपको डर जादा लगता है या फ्राइट आपको रहती है तो एको नाइट 30 पावर में दो दो पून दिन में 3 बार आप ले लें 5 दिन तक आप देखेंगे कि आपकी डर की स्थिति कम हो गई चाहे वो किसी भी चीज से डर हो आपको यहाँ दवा राहत देगी एक साथियों डर की स्थिति आती हो कि आपको एक तरह का डर लगता हो कि सब कुछ गिर जाएगा सामने धर है वो गिर जाएगा कोई घोडा चला है वो गिर जाएगा कोई पुल बना है वो गिर जाएगा तो अगर इस तरह कि आपको डर लगता हो कि सब कुछ गिर जाएगा तो उस डर को भगाने के ओमियोपर्थी में बहुत कारगर दवा हाइड्रोसाइनिक एसिड आप हाइड्रोसाइनिक एसिड थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल दे सकते हैं यहाँ दवा आपके जो आसंका रेती आप जहां से गुजरे वो चीज गिर जाएगी उस आसंका के जो डर है उसको खतम करेगी और आपका सड़क पर चलना आसान बनाएगी एक साथी नों डर की स्थिती हो सकती जिसमें आपे हम डर सकते हैं वहाँ है इमेजिनरी थिंक से डर आपको हैल्यूसिनेशन हो रहा कि कोई मेरे पीछे आ रहा और आप डर गए आपको एक आसंका हो कि कोई सामने खड़ा है और आप डर गए आपको आसंका हो कि कोई हवा में तैर रहा है और आप डर गए तो अगर इस तरह की सिती आसंका आपके मन में सातियों हों तो उस तरह के डर को दूर करने की हुमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है इस्ट्रेमोनियम आप इस्ट्रेमोनियम 30 पावर में 2-2-3 दिन में 3 बार हर उस सिती मिले सकते हैं जब आपको जो चीज आपके सामने प्रकट नहीं है इमेजिनरी है उससे आपको डर लग रहा है यह दवाप आपके डर को खतम करेगी आपके हैलुजिनेशन को ठीक करेगी और आपके जीवन को सरल और सुगम बनाएगी एक साथियों स्थिति आती है डर की कि आपको लगता हो कोई आपका पीछा कर रहा है हर वकत अगर यहाँ डर आप में हो आप बजार जाते हो तो कोई आपका पीछा कर रहा है आप किसी फंक्शन में जाते हो तो कोई आपके नजर बनाए है अगर यहाँ अशंका आपके मन में हो, यहाँ डर आपके मन में हो, तो उस इस्तिती के उठीक करने की हुमियोपैती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है एनाकाडियम, आप एनाकाडियम दो सो दो दो पून दिर में तीर बार ले सकते हैं जब आपको लगता हो कोई आपका पीछा कर रहा है कोई आपके साथ चल रहा है और आप उससे परिशान हो जाते हो एनाकाडियम आपको ठीक करेगी एनाकाडियम का मरी जाम तोर पे थोड़ा सा जगडालू होता है और क्रूयल होता है तो अगर आपको लगता हो कि आप थोड़ा सा आप में यहाँ अंसायक रुयल्टी का तो आपकी दवा एनकाडियम है इसको 200 पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल लेके आप लाप लाप कर सकते हैं एक इस्थिती इसासी हो आ सकती है कि कभी आपका एक्सिडेंट हुआ हो उसके बाद अब आप डर जाते हो तो अगर यहाँ इस्थिती हो कि कभी आपका एक्सिडेंट या ट्रॉमा आपको पहुंचा हो किसी तरह का और आप उसी की आसनका से अब डर जाते हो तो अगर वह स्थिती ये सातियों तो उसको ठीक करने की होमियोपैथी में दवा ओपियम है आप ओपियम 30 दो दो बुन दिन में 3 बार ले सकते हैं यदि आपको किसी एक्सिडेंट के बाद अब डर लगता हो कोई आपको ट्रॉमा छोट पहुंची है उसके बाद आपको डर लगता हो तो ओपियम बहुत अच्छी दवा है आपके डर को खतम करने की और आपको खुशाल बनाने की एक स्थिती सातियों आती आपके दिमाग में एक डर की कंडिशन आती कि आपको लगता हो साब अब हम भगवान को जाने वाले हैं उपर वाले पास जाने वाले हैं और उससे घबडा जाते हो यह सत है लेकिन घबडा जाते हो आप इस सत को सूच कर और आप भगवान का नाम तक ना ले पाएंगे उस समय आपको ऐसी आशन खाओ अगर यहाँ साथियों बड़ी टिपिकल मेंटल कंडिशन है तो इसको ठीक करने के होपेथी में दबा है कैनेबिस इंडिका आप कैनेबिस इंडिका 30 पावर में दो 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 गून दिन में 3 बाल ले सकते हैं यहाँ दबा आपकी डर को खतम करेगी आपकी जो मरत्युक का डर है आप में उसको खतम करेगी और आपको थोड़ा सा कमफर्ट जोन में लाएगी एक साथियों सिटी आती है कि आपको रात में सोने के बाद बड़े खुबसूरत सपने आते हों लेकिन आप डर जाते हों तो अगर यहाँ सिती है कि आपको सोने के बाद बहुत सपने आते हों और आप उपकी रात में नींद खुल जाती हो और आप घबडा जाते हों तो उसको दूर करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर तबाह है नक्स फॉमिका आप नक्स फॉमिका थर्टी दो दुबून दिन में तीन बार ले सकते हैं यदि आपके रात को सोने के बाद खुबसूरत सपने आते हों लेकिन फिर भी आप घबडा जाते हों तो आप नक्स फॉमिका लें अपने को ठीक करें गहरी नींद रात में उसके बार सोने सुबा उठें तो फ्रेश उठें और दिन में आप डड़ेना तो नक्स फॉमिका इन सारे मुद्धों पे आपकी हेल्प करेंगे और आपको बेहतर पनाएगे एक सिति आती है सातियों जब आपको परच्छाई से भी डर लगता है रात में जब आपकी परच्छाई डिवार पर पड़ती है तो आप घबडा जाते हैं आप डर जाते हैं तो अगर यह सिति आप में है सातियों तो इसको ठीक करने की और दर को दूर करने की हुमियोपेथी में बहुत कारगर दभा है कैलेडियम आप कलेडियम 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं उस सिति में जब आप रात में आपकी परच्छाई भी दिवार पर पर पड़ती हो तो आप डर जाते हो तो कलेडियम 30 आपको ठीक करेगी आपके डर को खतम करेगी और आपको निश्चिंत पनाएगी एक साथियों सिति आती कि आपको डर लगा और डर लगने के बाद आपकी सांस फूलने लगी अगर याई सिति आप में है कि आपको डर लगता हो डर लगने के बाद आपको सांस फूलती हो तो इसको ठीक करने के ओमियोप्रेथी में बहुत कारगर दवा है क्यूप्रम मिटालिकम क्यूप्रम मिटालिकम 30 दो दो बून दिन में 3 बार आप उसे स्थिती मिले सकते हैं जब आपको डर या घवडाट होती हो और आपकी सांस फूलने लगती हो और इसका एक सिंटम साथियों और है कि आपके पैरों में एठन हो अगर या इस्थितिया हो तो आपके डर को भगाने की आपके फियर को खतम करने की बहुत कारगर दवा है क्यूप्रम मिटालिकम एक साथियों इस्थिती डर में mental condition आ जाती है कि आप को डर लगता हो और आप इसे दस लोग जमाएं वहाँ से भागने की कोशिस करते हो तो अगर आपको अचानट डर लगने लगता हो आप लोगों के बीच से भागने का प्रियास करते हो जाने का प्रियास करते हो तो उस तरह कि इस्थिती को ठीक करने की हो में उपरती में दवा है और दवा का नाम है मर्कूरियस आप मर्कूरियस 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार उससे सिती में ले सकते हैं जब आप लोगों के बीच खड़े हों जमावडे में हों और एकदम से आपको घबढ़ाट और वहां से आपका भागने का मन करें तो उस तरह का जो डर अचानक आपके पैदा होता उसको दूर करने की दवा मर्कूरियस बहुत अच्छी है इस दवा को आप 30 पावर में दो दो बून लेकर अपने मन को सांथ कर सकते हैं अपनी घबढ़ाट को डर को खत्म कर सकते हैं एक साथियों डर की स्थिती आती है कि कभी-कभी महसूस हो सकता है किसी को कि उसको चाकू मार दिया जाएगा चाकू से उस पर हमला होगा उसको चाकू मार दिया जाएगा तो अगर यहाँ डर हो कि आपको नाइफ से हमले का संका हो और उससे आप डर जाते हो उसको ठीक करने के हुमियो पैती में बहुत कारगरदवा आर्सनी के अलबम है आप आर्सनी के अलबम 30 पावर में 2-2-3 ले सकते हैं हर वो मरीज ले सकता है इसको चाकू से हमले अपने उपर हमले का डर बना रहता हो उसमें restless anxiety बहुत हो, बेचैनी बहुत हो, उल्जन रहती हो और एक जगहां रूख न पाता हो थोड़े थोड़े वक्त पे उसको प्यास लगती हो, गला सुकता हो और उसमें घबढ़ाट हो तो आर्सनी के अलबम आपका drug of the choice है आपको यहां दबाठी करके जो चाकू से आपको हमले किया संका से डर की बात है उसको खतम करेगी आपके दीवन को निश्चिंत और निर्भी बनाएगी एक साथियों डर की सिटी किसी में आ सकती है कि उसको डर लगता हो कि हमारे बिस्तरों में, गदों में, बेट पे आग लग दे अगर इस तरह का symptom आप में आता हो कि आपको यहां लगता हो जिसे आप लेटे हैं और आपका बिस्तर जला है और आप घवडाक एकदम से उड़ गए जिनके समस्या नहीं है उनको तो सुनके यह मजाक लग रहा होगा लेकिन यह मजाक नहीं है जिसको दिमाग में बात आती है उसके आती है उसको इससे डर लगता है और इस डर को भगाने की और यह जो बिस्तर के जलने की एक imaginary आती है बात और आप उससे घवडा जाते हैं उसको ठीक करने की बहुत अच्छी दवा है होमियोपेथी में और दवा का नाम है क्यूप्रम एसिटिकम क्यूप्रम एसिटिकम थाटी पावन में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं आप यहाद अब आपके डर को खतम करेगी आपको जो लगता है आपका बिष्टर पलंग बेड चल रहा है वह इस चिति को खतम करके आपको बड़ी हासी नीन देकर सुलाईगी और सुबा नार्मल उठाएगी एक इस चिति आती है साथियों डर की जो ज़्यादा कॉमन है भूतों से डर जब आपको लगता है कि कोई घोस्ट आसपास मौजूद है आप उससे बहुत डर जाते हैं वो घोस्ट आएगा और आपको आपने आगोश में ले लेगा तो अगर यहाँ डर आप में है मैं सारी हॉरर फिल्म्स की बात कर रहा हूँ अगर यहाँ डर आप में है तो इसको ठीक करने के हुम्यों पहती हैं बहुत कारगर दबा है कैमफोरा आप कैमफोर 30 पावर में दो दो बूंद इन में तीन बाल ले सकते हैं अगर आपको इमेजनरी ठीक जैसे की भूत बूतों से डर लगता हो आप इस दबा को ले और हम सब कह सकते हैं कि कभी न कभी ऐसे हम लोग शायद जरूर डरे हो तो इसकी यहाँ बहुत कारगर दबा है आप इसको लेके लापराप कर सकते हैं एक स्थिति साथियों आती हो आसकती है आप में कि आपको लगता हो कि बुरी आत्माएं हमको जीवन में गिरा देंगी जीवन में हमको नुकसान पहुचाएंगी हमको गिरा देंगी तो अगर यह स्थिति आपको अपने में लगे कि बुरी आत्माएं आपका बहुत जादा नुक्सान कर देंगी तो उस इस्तिती को डर को खतम करने की बहुत कारगर दवा है उम्योपेथी में और दवा का नाम है मैंसिनिला आप मैंसिला 30 पावर में दो दो गून दिन में 3 भाल ले ले आपको जो बुरी आत्माउं से डर है आपता वहाँ खतम हो जाएगा और आप बिल्कुल अपने को स्वस्थ महसूस करेंगे एक इस्तिती सातियों आती है कि रात में अचानक घवड़ाट हो गई अपनी लगता है कि अब हमारी डेथ हो जाएगी अगर यहाँ इस्तिती हो कि रात में आप लेटे लेटे सोते सोते एक दम से आपको लगता हो कि आपकी डेथ हो जाएगी और आप उठके सीना पकड़ लेते हो अपने जो है चेश्ट को होड़ कर लेते हो तो अगर यहाँ समझ से आप में है कि रात को उस फुते वक्त आपको डेट से अपनी घबडाहाट होने लगे तो उस घबडाहाट को खतम करने की होगी उपरती में बहुत कारगर दवा है आजनिका मॉंटाना आजनिका वनियम पावर में दो दो गून दिन में तीन बार ले सकते हैं यहा दवा आपके इस सिम्टम को खतम करेंगी जो कि यह बताती है आपको रात में उठे और अपनी ही मौश से डल लगने लगा और रात में उटके बैठके खीना पकड़के बैट गए आप आजनिका का सेवन करें यहाँ दवा आपके इस तकलिफ को खतम करके आपको सामान करेगी एक इस्टिती साथियों किसी में आ सकती कि शाम के वकट गवडाट होने लगी जब शाम हुई तो मन गवडा गया एक बेचैनी आ गई तो अगर शाम के समय आप लोग को किसी ओगावडाट होती हो तो इसको ठीक करने के होंगो पैथी में बहुत कारगर दवा है अलूमिना आप अलूमिना दो सो पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं यदि शाम के वकट आपको डर लगता हो फियर होता हो आप में कॉंस्टिपेशन बना रहता हो मोशन आपको कई की दिन पे 3-4 दिन बाद एक बार होता हो पहले वास सकत होता हो फिर मुलाइम होता हो आपको सर्दी बहुत लगती हो और आपको स्कीन के डिजीजेज हो इस तरह का कोई भी symptom अगर आप में है तो आपकी दवा ऐलुमिना है ऐलुमिना आपकी शाम की गबढ़ाट को खतम करके आपकी शाम को गुलाबी और खुबसूरत पनाएगी एक सातियों किसी के मन में स्टिती आ सकती है कि उसको आसंका हो कि कुछ बुरा होने वाला है उससे वो घबढ़ा जाते हो खास तोर से महिलाओं में याज सिंटम होता है तो अगर यहां इस्टितिक की सी महिला में है कि उसको लगता हो कि कुछ बहुत बुरा होने वाला है उससे वहां बहुत घबडा जाती हो तो उसको ठीक करने की होंगो पैती में बहुत कारगरदवा है कैलकेरिया कार्गोनिकम कैलकेरिया कार्ग थर्टी दो-दोबून दिन में तीन बार हरवा महिला ले सकती है जो फ्यर फैट एंड फ्लाइबी हो थोड़ा रंग गोरा हो थोड़ा सा थुल्थुल हो मोटी हो उसके सर से पसीना रात में बहुत आता हो पूरा तक्या भीग जाता हो इतना पसीना आता हो सरती बहुत लगती हो और उसको लगता हो साहब कुछ बहुत बुरा होने वाला है तो कैलकेरिया कार्व आपके रिस्क्यू के लिए आएगी और आपको ठीक करेगी एक साथियों बहुत इंपोर्टेंट डर का कारण होता है अंधिरा अगर आपको अंधिरे से डर लगता है तो इसको ठीक करने की हुमियों पैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है सैनिकुला आप सैनिकुला 200 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं यदि आपको अंधिरे से डर लगता हो और आपको लगता हो कोई हमारे पीछे खड़ा है तो आप सैनिकुला 200 पावर में लें दो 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 बून दिन में तीन बार और अपने इस प्रकार के डर को बगाएं अपने अंधिरे से होने वाले डर को बगाएं क्योंकि अंधिरा कहीं भी मिल सकता है और आप अगर ऐसे डरेंगे तो कैसे चलेंगे तो अंधिरे से डर दूर करें, से निकुला दवा का इस्तमाल करें एक सिती साथियों किसी के डर में आ सकती, आपके डर में आ सकती, हमाई डर में आ सकती कि हम इमेजिनेबिल थिंक्स से डरते हो, कुत्तों से बहुत डर लगता हो तो अगर यहाँ इस्टिती हो किसी को डॉक से बहुत डर लगता हो, कुस्तों से बहुत डूर डर लगता हो तो इसको ठीक करने के होंगा पैठी में बहुत कारगर दवा है बलेडोना बलेडोना दो सो पावर में दो दो बून दिन में टीम बर आप ले सकते हैं यदि आपको imaginary things और dogs से fear होता हो, डर लगता हो एक इस्टिती साती हो आती कि आपको स्थीड़ी चड़ने या उतरने से भी डर लगता हो आपको लगता आप गिर जाएंगे तो अगर यहाँ इस्टिती हो कि आपको stairs climb करने या stairs से उतरने में बहुत डर लगता हो तो इसको ठीक करने के हुमें उपयती में बहुत कारगर दवा है अनस्मोडियम आप अनस्मोडियम थाटी दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं और अपने ये जो स्थीड़ी चड़ने और उतरने का डर है इसको आप खत्म कर सकते हैं एक साथियों mental condition आ सकती है डर की स्थीटी में किसी की कि उसको हर समय डर बना रहता हो कि कहीं हमला न हो जाए एर रेट समपे न हो जाए या कहीं जाए तो वो काम न हो पाए इसलिए काम बड़ी जल्दी अब करता है इससे आप कहीं बाहर जाते हैं उससे पहले काम को घर में जल्दी जल्दी समेटना अगर वहाँ इस्थिति आपके दिमाग में है कि आपको एक डर बनाया उस कारण आप हर काम को बड़ी जल्दी करते हैं पता नहीं काम आगे हो पाई की नहीं वो जो डर अगर आपके मन में है तो उसको ठीक करने के हुमियो पैथी में बहुत कारगर दवा है आर्जेंटम नाइटिकम आप आर्जेंटम नाइटिकम थाटी दो तो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं यहाँ दवा जो आपका over anxiousness है उसको खत्म करेगी और आपको घर से बाहर जाने से पहले कि जो घवड़ा हाट होती उसको खत्म करके आपके जीवन को सुगम बनाएगी एक साथियों बड़ी मज़दार कंडिशन उसकी बड़ी मज़दार दवा है वहाँ कंडिशन यही कि आपको गरीवी से डर लगता हो पौवर्टी से डर लगता हो तो अगर आपको गरीवी से डर लगता हो तो उस डर को ठीक करने की हुम्योपैथी में बहुत कारगर जवा है ब्राइनिया एल्बा मान लेते हैं आप बड़े अमीर हों आपके बड़ा पैसा हो लेकिन आपके मन में डर बना रहता हो कि अगर हम जमीन से उठे हम पहले की तरह जमीन पे ना गिर जाए मैं उस तरह की बात की बात कर रहा हूँ तो अगर वहाँ डर आप में हो तो उसको ठीक करने के होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है ब्राइनिया अलबा आप ब्राइनिया 30 पावर में 2-2 वून दिन में 3 बार ले सकते हैं यहाँ दवा आपसे गरीवी के होने वाले डर को या गरीवी में वापस न चले जाएं इस डर को खतम करके आप आज जिस्वी मुकाम पे हैं आपको उसका पूरा आनंद देगे एक इस्थिति साथिएं किसी की मांसी का स्थर पर हो सकती कि उसको डर लगता हो इस बाज से कि उसको जहर दे दिया जाएगा या पर इसको बुरी आत्मा आएंगे उसको नुकसान पहुचा देंगे तो उस डर को भागाने के हों यो पैठी में बहुत कारगर दवा है हायोसाइमस आप हायोसाइमस दोसवा पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं यहां दवा आपको जहर देने की आपकी आसंका है कोई आपको जहर दे देगा उससे आप डर जाते हैं तो आप कोई वास्तम में जहर देने वाला हो तो जरूर डरें लेकिन कभी-कभी आसंका से आप डर जाते हैं तो उसको ठीक करने की ओमियोपैटी में बहुत कारगर दबा है, आपके ट्रेन से डर को खतम करने की बहुत कारगर दबा है, क्योंकि साथियों कहीं आपको बाहर जाना है अपने शायर के तो उसके तीन सादन या, तो काड़ी या ट्रेन या प्लेन, एरोप्लेन हर जगाई अरपोर्ट होते रही है, पॉसिबिल नहीं है, गाड़ी आप हर समय अपनी निकाल नहीं सकते, तो ट्रेन आज भी बड़ा सुगम सादन है, और अभी अभी कल मैं नियूस में देख रहाता है कि अभी सरकार ने कल बताया है लोक सभा में, कि 11 महीने से ट्रेन के सफर में एक भी मौत नहीं हुई है, तो पहले तो आप इस तर्थ को ही जहान कर लें कि 11 महीने में एक भी मौत ट्रेन से नहीं हुई है, तेकिन फिर भी अगर आपको डर लगता है ट्रेन से तो उसको ठीक करने की उमयोप्यथी में बहुत कारगरदवा हो डर को पखाने की बहुत कारगरदवा अर्प काइनम आप सुकाइनम थर्टी पावन में दो दोबून दिन में तीन भार ले लें आपका ट्रेन से होने वाला डर जो आप में बैठा है वाखत्म हो जाएगा और आप ट्रेन पे बेतर और निश्चिंत सफर करेंगे एक इस सिती आती है सातियों मन में गवड़ाट होती कि बहुत बड़ा कोई जो है वो भूचाल आने वाला है बहुत बड़ी कोई डिजास्टर होने वाली आम तोर पे जब लोग पाणओं पे जाते हैं हीली एरियास में जाते हैं तो कुछ लोगों के मन में डर रहता है कि बहुत बड़ा कोई दुर्गटना होने वाली है एक नैचुर कलायमेटी डिजार आने वाली है आपका जो डर है कि कोई प्रास्प्रतिक आपदा आ जाएगी वह डर खतम हो जाएगा और आप अपने जीवन को सहज महसूस करेंगे एक इस्थिती सातियों आ सकती कि आपको उपने भविश को लेके बहुत डर लगता हो तो अगर यह स्थिती हो कि जब आप उपने फ्यूचर को लेके बहुत डरते हों भविश को लेके बहुत डरते हों तो उसको ठीक करने की भी हुमियों परती है बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है काली कारगो निकम आप काली कार 30-2-2 गों दिन में 3 बार ले सकते हैं यहां दवा आपके डर को खतम करेगी आपकी घबराइट को खतम करेगी और जो फ्यूचर के प्रति आप ससंकित हैं उसको खतम करके आपके फ्यूचर को भी बेतर करेगी क्योंकि आपकी दिमागी कंडिशन को ठीक करेगी यह सातियों को दवाएं थी आपके डर को भगाने की डर के आगे जीत है जीवन में डरे ना जीवन में आप नाम करने आएं अपने माता पिता का नाम करके इस जीवन से जाएं अगर डरेंगे तो आप नाम नहीं कर पाएंगे और आज कल की पीड़ी की मैं बहुत बड़ी कमी समझता हूँ डर आज कल हम लोग के बच्चे डरे रहते हैं उतने बोल्ड नहीं रहते जितकों रहना चाहिए था और बाकी जो लोग बचते हैं वो ये आत्मा घेल लेगी वो टोना टुटका करना है ये करना है ये जादो टोना कर दिया होगा उसने इन सब डरों से आसन कित रहते हैं इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको आपकी बातों का जवाब देने का प्रयास किया है अगर सात्यों आपके मन में कोई क्वरी हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपने क्वरी लिक कर रहा हमारे वाट्साप नमबर जो नीचे लिखा हुआ है नोटिफिकेशन में उस पर अपनी क्वरी को भेज सकते हैं सात्यों मैं आपसे निविद्ः करता हूँ कि अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा आपने चैनल को सब्स्क्राइब करा होगा और उससे सब्स्क्राइब कराने को प्रेडिट करियेगा और पेल नोटिफेक्शन के आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो प्राथ करते रहिएगा उमीदे साथियों आप इस वीडियो को आगे बढ़ाएंगे क्योंकि हर वीडियो को बनाने बहुत मेहनत लगती है और थोड़ा सा अगर अपना असिरवाद हम लोगों को दे देंगे अपना ब्लेसिंग्स हम लोगों को दे देंगे हमाले दूआ कर लेंगे तो बात भी लोगों तक पहुँच जाएगे और हम भी लोगों तक पहुँच जाएगे आपका साथियों इस लंबे से वीडियो में इत्ती देर साथ बने रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद, बहुत-बहुत आभार, बहुत-बहुत साथ वाद बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत झाल आजब का झाल